आपके पसंदीदा कारिक्रम विशीश में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ वभभरा शुक्लाब भारत के पूर्वोतर रज असम में दश्कों से बोडो जंजाती से जुड़ा एक विवादित आंदोलन चलता रहा इस आंदोलन की जद में हजारों लोगों की जान गई दरसल बोडो संगठन काफी लंबे समय से ब्रमपुत्र नदी के किनारे से उपरी हिस्से पर एक अलग राज बोडो लेंड बनाने की मांग करता रहा है बोडो आंदोलन के पीछे ये तरक दिया जाता रहा कि उनकी जमीन पर दूसरे समधायों की अनाधिर कित मुझध की बढ़ती जा रही है जिसकी वजह से उनकी प्रभुत्व शेत्र और पहचान को खत्रा है वो सुरक्षित महसूस नहीं करते इसी वजह से इन उग्र संगठनों ने कई बार हिंसक रुक अख्तियार किया खासकर 1980 के बाद बोडो अंदोलन को रोकने के पहले भी कई प्रियास किया जा चुके हैं लेकिन वो नाकाफी थापित हुए है आखिरकार केंद्रिय ग्रह मंत्रिया में शाह की मौजूद्गी में केंद्र सरकार असम सरकार और बोडो अगरवादियों के प्रितियों के ने असम समझोते पर हस्ताक्षर किया है इस समझोते के साथ ही बरसों पुराने विवाद और हिंसा के खत्म होने की उम्मीद है जानेंगे इसके पूरे इतिहास को और ताजा बोडो समझोते को भी तो आईए शुरू करते हैं आज का विशेश बोडो समस्या के समाधान को लेकर केंदर सरकार ने एतिहासिक बोडो समझोते पर हस्ताक्षर किये हैं केंदर असम सरकार और बोडो उगरवादियों के प्रतिनिदियों के बीच हुए इस समझोते के बाद ग्रह मंतरी अमेश शाह ने कहा कि अब असम और बोडो के लोगों का सुर्णिम भवश्य सुनिश्यत होगा इस समझोते के साथ ही खरीब पचास साल से चला आ रहा बोडो लेंड विवाद समाप्त हो गया प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने कहा है कि इस समझोते से बोडो लोगों की खास संशक्रती को और संरक्षन मिलेगा ये एक एतिहासिक पल था केंद्र ग्रहिमंतरी अमिच्शा की मौझूदगी में 27 जनवरी को दिली में 50 वर्षों से चले आ रहे बोडो मुद्दे के समाधान के लिए समझोता किया गया बोडो समस्या के समाधान को लेकर केंद्र, असम सरकार और बोडो उग्रवादियों के प्रतिनिधियों के बीच एतिहासिक त्री पक्षिय समझोते पर हस्ताक्षर किये गए इसमें असम के प्रतिबंधित उग्रवादिगुट बोडो लेंड नाशनल डिमोक्राटिक फ्रंट एंडी एफबी भी शामिल है करार के बाद ग्रह मंत्री अमिश्या ने कहा कि इस समझोते से असम की अखंडता का रास्ता साफ हुआ है यह समझोता सुनहरे भवश्य का दस्तावेज है क्योंकि सारे बोडो संगठन समझोते में शामिल है उन्होंने कहा कि इस समझोते के बाद अब असम और बोडो के लोगों का स्वर्णिम भवश्य सुनिश्यत होगा यह एग्रिमेंट असाम और बोडो क्षेत्र के सुनहरे भवश्य का दस्तावेज है क्योंकि सन 1972 से आपसु द्वारा एक तुथक बोडो राज्य की मांग उठाई गई सुरुवात में ए आंदोलन लोक्तांत्रिक तरीके से चला 87 से 1987 से ए आंदोलन हिंसक बना और सभी तरीके से यह पूरे ख्षेत्र को असानती से घ्रस करकर ए आंदोलन रहा ग्रहवंत्री अमिच्छा ने कहा कि समझोते के बाद उत्तरपूरु को अस्थिरता के दौर से बाहर निकाला जा सकेगा उन्होंने आश्वासन दिया कि केंद्रु सरकार बोडो लोगों से किये गए अपने सभी वायदों को समय बद्ध तरीके से पूरा करेगी इस समझोते के तहट असम में रह रहे बोडो जन्जातियों को राजनेतिक अधिकार और समधाय के लिए आर्थिक पैकेज दे जाने का प्रावधान है सारे युवाओं को पढ़ाय लिखाई के लिए अच्छे इंस्टिटुशन्स खड़े हो इस प्रकार के काम और बहुत सारे नौर्थिष्ट के समग्रक्षेत्र की आरोग्य की सुविधाओं के काम करें तो जो नारा दिया था प्रदान मंतरी जी ने सबका साथ सबका विकास और अब इसके साथ सबका विश्वास जोड़कर इस पूरे नौर्थिष्ट के त्रको एक असांती से बाहर लाने का अस्थीरता से बाहर लाने का एक प्रयास हुआ है असाम में संती विवस्टा हमेशा के लिए बार कर रहेगा और संती जहां होंगे विकास भी वहाँ जूर से होने लगता है ये चब को मालूम है तो इसलिए आज जो एग्रिमेंट बोरू ओगिनिजिशन से हुआ है मैं खास करके इस विशय पर बोरू लिडरिस को धन्नवा देना साहता हूँ क्योंकि उन लोगों ने बहुत बहुत इस विशय पर सहीूग किया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अयतिहासिक बोडो समझोते का स्वागत करते हुए कहा कि ये समझोता बोडो लोगों के लिए परिवर्तनकारी परिणाम बाला साबित होगा उन्होंने ट्वीट करके कहा कि बोडो समझोता कई कारणों से एहमियत रखता है ये सफलता पूर्वक एक फ्रेमवर्क के तहत संबंधित हितधारकों को एक साथ लाता है जो लोग पहले शरसस्त्र विरोधी समुहों से जुड़े थे वे अब मुखिधारा में शामिल होंगे और देश की प्रगती में योगदान देगे ये समझOWता बोडो लोगों की अनूठी संस्कृती को आगे इलाने और सन्रक्षित करते होए उसे लोख प्रिये बनाएगा प्रधानमंत्री ने भरोसा दिलाया कि बोडो लोगों की आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए केंद्र सरकार हर संभव प्रयास करने के लिए प्रतिबद है और विशेश कर असम जिस स्थिती से गुजरा है उसे बदलने के लिए कोई ठोस पहल कभी नहीं की गई क्या हम इस्थिती को ऐसे चलने देते हैं जी नहीं कताई नहीं हमने एक तरफ नौर्फिस के विकांस के लिए अभुत पुर्वय योजनाओं की शुरुवात की और दूसरी तरफ बहती खूले मन और खूले दिल के साथ सभी स्टेक होल्डर्स के साथ बाच्ची चुरू की बोडो समझोता आज इसी का परणाम है इस समझोते के बाद 1500 से अधिक हतिया धारी सदस्य हिंसा का रास्ता छोड़कर मुखे धारा में शामिल हो जाएंगे समझोते में बोडो आदिवासियों को राजनीतिक, आर्थिक, कारेपालक और भूमी अधिकार देने का प्रावधान किया गया है इसके अलावा उनकी सांस्कृतिक और भाशाई पहचान बनाय रखे जाने का प्रावधान है केंदर और असम सरकार बोडो समझाय के आर्थिक विकास के लिए 1500 करोड रुपे की वित्य सहईता देगी केंदर और राजे सरकार विशेश विकास पैकेज के जरिए आसम में बोलक शेत्रों के विकास के लिए खास परियुजनाई शुरू करेगी पहले उत्तरपूर्व के राज्य अपने को अलग थलग महसूस करते थे लेकिन केंद्र में 2014 में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की अगवाई में सरकार बनने के बाद उत्तरपूर्व के राज्यों पर खास ध्यान दिया गया प्रधान मंत्री मोदी ने ये सुनिशित किया कि हर हफ़ते या 15 दिन में केंद्र का एक मंत्री पूर्वत्तर राजियों का दौरा कर वहां की मूल भूत सनरचा की समीक्षा कर विकास की नई इबारत लिखे तौरा में पिछले साल अगस्त में एनल एफटी के 88 सदस्यों ने आत्मसमार पड़ किया 16 जनवरी 2020 को हुए ब्रू यांग समझोते पर हस्ताक्षर करने से लंबे समय से चली आ रही मानविय समस्या का हल निकला और कुछी दिन बाद 644 काडर एसम सरकार के सामने आत्मसमार पड़ कर देश की मुखे धारा में शामिल हुए बोड़ो समझोता इस कड़ी में चौथा बड़ा कदम है प्यूरो रिपोर्ट राज्य सभा टीवी बोड़ो समझोते से ना केवल दशकों से हिंसा ग्रस्त बोड़ो इलाके में शांती गायम होगी बलकि आसम की एक शित्री अखंड़ता से समझोता किये बगएर उनकी भाशा और संस्कृती का संड़क्षन भी होगा दरसल इस समझोते ने असम की क्शित्री अखंड़ता की स्थाई रूप से पुष्टी की है साथी बोड़ो क्शित्रों के विकास का मार भी प्रशस्त किया है आईए जानते हैं बोड़ो समझोते के मुख्य प्रावधानों के पारिमें अलग बोडोलेंड राज्य की मांग को लेकर असम में लंबे समय से चले आ रहे हिंसात्मक आंदोलन ने अब शांती का रास्ता अपनाया है बोडोलेंड अंदोलन चलाने वाले संगठन नेशनल डेमोक्रेटिक फ्रंट ओफ बोडोलेंड यानी अन्डी एफबी और अन्य संगठनों ने केंद्र सरकार के साथ बोडो समझोते पर हस्ताक्षर कर राज में राजनेतिक, आर्थिक फायदे और सांस्कृतिक विकास के नए मार को प्रशस्त किया है इस समझोते में असम की एक शेत्री या खंड़ता को बरकरार रखते हुए अलग राज या केंद्र शासित की मांग पूरी नहीं की गई है समझोता के एक मुख्या अंक्षा है, प्राधाना है, या बोरो लैंड अलग नहीं होगा असम से, बोरो लैंड विल रिमें पार्ट अफ टेर्ट रेव असम उसके हिस्सा रहे बने रहेगा और एंडिपेंडेंस में विल राधाना हैं, तो सवाली तो नहीं है, मगर ट्रिटोल इंटेग्रिटी असम का मेंटेन किया जाएगा, तो खंडित नहीं किया जाएगा और बोरो लेंड, प्रिजन जो BTAD एरिया है, बोरो लेंड ट्राइबल अटोनमस एरिया, उसमें चार डिस्ट्रिक्ट है, बकसा, चिरांग, कोकराजहर और उडालगुरी, यह चारो डिस्ट्रिक्ट जैसे हैं वैसे ही रहेगा, और जो अंदाज है, यह कोई डिस्ट्रिक्ट को और डिवाइट किया जाएगा, मतलब चार डिस्ट्रिक्ट के वज़ाए, खरीब साथ डिस्ट्रिक्ट बनेगा। शुरू करना भी शामिल है, इसके अलावा बोडो अंदोलन में मारेगाए लोगों के प्रतीक परिवार को पांच लाख रुपाय का मौआफजा दिया जाएगा। नय समझोते के तहट BTAD का नाम बदल कर अब बोडो लेंड टेरिटोरियल रिजन यानी BTR होगा। इसके साथ ही बोडो लेंड ग्षित्रिय परिशद यानी BTC की शक्तियों और कार्य प्रणाली की समीक्षा भी की जाएगी। बोडो लोगों की पहचान, भाषा, शिक्षा और भूमी अधिकार से जोड़े मुद्दों का समाधान किया जाएगा। साथ ही BTC से जोड़े मुद्दों के समाधान के लिए असम सरकार अलग विभाग का गठन करेगी। NDFP के सदस्यों का आत्मसमरपन और उनके पनरवास को भी समझोती में शामिल किया गया है। BTC के दायरे में आने वाले इलाकों के विकास के लिए असम सरकार तीन साल तक 250 करोड रुपए हर साल देगी। इसके अलावा समझोते के अमल के लिए किंद्रियक रहमंत्राले, असम सरकार, BTC और बोडो संगठन की साजा निगरानी कमिटी बनाई जाएगी। उसका जो सबसे इंपोर्टेंट है, पहले तो है Baudoland जो हम लोग Baudo Territorial Bitar area कहते थे, अभी उसको एक नया नाम दिया गया है, जिसका नाम है Baudo Territorial Region, तो उसके अंदर अभी उसको नया नाम से बोला गया है, उपर से जो, क्योंकि वो आमारा, संगवी दान का जो शिक्ट सेडिल है, उसके अंदर में आता है, तो उसी में कुछ, उनको, इट इस a state within a, it is a mini state within a state, तो ये है उसका समीदान, उसमें काभी अभी संखाय बाड़ी जाएगी, वहांका जो members होते है, Baudot, विटात को अधिनिस्ट्रेट करता है, Baudotarial Council, उसका भी अभी number बढ़ जाएगा Secondly, Baudot identity, Baudot protection, उनके बाड़े में भी और दिया है, mostly development, क्योंकि government ने एक huge development package लाया है, और एक जो स्वपसे बड़ी बात है, rehabilitation of the, जो हमारे insurgent थे, अभी मुख्रेधार में वापस आ है, उनका rehabilitation के बाड़े में भी बोला गया है इस समझोते के तहित, असम सरकार निर्धारित प्रक्रिया के अनुसार, BTAD के बाहर, बोडो गामों के विकास के लिए, बोडो कचारी कल्यान परशत्की इस्थापना करेगी, असम सरकार, बोडो भाशा को राजिमे सहयोगी आधिकारिक भाशा के रूप में अतिसूचित कर बोडो माध्यम स्कूल के लिए एक अलग निदेशाले की स्थापना करेगी, वर्तमान समझोते के तहित, NDFP कुट हिंसा का रास्ता छोड़ेंगे और आत्म समरपड करेंगे, साथी इस समझोते पर हस्ताक्षर करने के एक महीने के भीतर अपने सशस्तर संगठनों को खत्म क कर देंगे, भारत और असम सरकार इस संबंध में NDFPP, NDFBRT और NDFPS के लगभग 1500 से अधे कैटरों के पुनरवास के लिए आवश्यक उपाय भी करेंगी संगोस्ठी के रिलूशन हो गया है, आज क्योंकि कॉन्फलिक्ट के साथ हमेशा जो नॉट इस्ट के समय सह रही है, इतनी कॉन्फलिक्ट के कर्म में जूड़ा हुआ था, यह हमेशा पिछड़ा हुआ था, आभी पीस हो गया, तो अभी जो गॉर्मेंट के सुभीदा है, वो और अंदर जा सकती है, लोगों के अंदर पहुच सकती है, और क्योंकि जैसे आगर आप देखिये, 2003 के बाद, 2005 के बाद, काफी problems थी, काफी ethnic conflicts हुई, तो इसलिए लोग भी कैसे जाए, कैसे deliver करे, वो एक दर रह जाता है लोगों में, कोई भी invest करे, तो हम तो सोचते हैं कि after this, we will expect more investment coming in, more development work taking place in those remote areas, और जैसे सरकार ने भी इस प्रोसेस में, काफी बड़ी-बड़ी packages बोला है, जैसे Sports University, क्योंकि नर्थिस के जो जूबा है, वेरी sports के तरह उनका ध्यान आ रहा है, तो यह जो opportunities और जादा खुलके आएगी इसकी दारान. इस समझोते का मकसद, BTC के क्षेत्र और शक्तियों को बढ़ाने और इसके कामकाच को कारगर बनाना है, इसके साथ ही BTAD के बाहर रहने वाले बोड़ों से संबंधित मुंतों का समाधान और बोड़ों की समाजिक, सांस्कृतिक, भाशाई और जातिय पहचान को बढ़ावा देना और उनकी रक्षा करना भी है, समझोते के अन्ने प्रावधानों में आदिवासियों के भूमी अधिकारों के लिए विधाई सुरक्षा प्रदान करने के साथ साथ जन जातिय एक शेत्रों का तुरित विकास को सुनिश्चत करना भी शामिल है, बिरो रोड़ों राज अलग राज्य बनाने की मांग को लेकर करीब पचास साल से हिंसात्मक विरूत प्रदर्शन का दौर जारी रहा, इस हिंसा को रोकने के लिए सरकार ने कई पहल की, जिसमें कई समझोते भी किये गए, पर बोडो लेंड की मांग करने वाले एक गोटों ने हिंसात्मक विरू और इसके पूरे इतिहास को अनसूची में भारत की एक महत्वपूर्ण जनजाती के रूप में शामिल हैं, असम के चार जिलो, कोकरा जहार, बाकसा, उदालगुरी और चिरांग को मिला कर बोडो टेरिटोरियल एरिया डिस्ट्रिक का गठन किया गया, बोडो लोगों ने सबसे पहले 1966 में राजनेतिक समूह, Plains Tribal Council of Assam के बैनर तले अलग राज बोडो लैंड बनाने की मांगी थी. बोडो समिधाय जो है, यह असाम की माना जाता है, वान ओफ दा ओल्डेस्ट आदिवासी लोग है, जो बहां पे रहते थे, सालों से रहते थे, लेकिन उनका जैसे कोलोनाइजेशन हुआ, और माइग्रेशन हुआ, उनको काफी प्रोब्लम्स, उनकी जो कला थी, उनकी जो स बोडो लागा है, तो उसी यह एक बहुत समस्षा थी, और इस वस ए बाद आप प्रोब्लम्स, आभी देखिया जो यह एकोर्ड में बोला गया है, कि उनका जो भाशा है, आभी इस्टेट में वान उनको बताया जाएगा, आप इसमें देवनागरी स्कृप्टिवस इस्ते बोडो लैंड की मांग को लेकर विरोध प्रदशन का नेत्रित्व एंडी एफबी यानि नैशनल डेमोक्रेटिक फ्रंट ऑफ बोडो लैंड ने किया, इस संगठन के जरिये विरोध इतना बढ़ गया था, कि केंद्र सरकार ने गैर कानूनी गतिविधी रोख थाम कानून 1967 के तहट एंडी एफबी को गैर कानूनी घोशित कर दिया। में बाटने की मांग की। ये विवाद असम समझोते के बाद और भी तेज हुआ, क्योंकि असम समझोते में असम के लोगों के हितों के सनरक्षन की बात कही गई थी। इसका आसर ये हुआ कि बोडो लोगों ने अपनी पहचान बचाने के लिए एक आंदोलन शुरू कर दि किया। दिसंबर 2014 में अलगाओ वादियों ने कोकराजहार और सोनितपुर में 30 लोगों की हत्या कर दी। इससे पहले 2012 में बोडो मुस्लिम दंगों में सैकडो लोगों की मौत हो गई थी और 5 लाख लोग विस्थापित हुए थे। बोडो लेंड के लोग समस्या के बात करें कि वो शुरू होते हैं 1920 से बैसिकली तो एडूकेट बोडो लेंड के लोग पहले वर साइमन कमिशन के पास गये थे उनकी मांगई को लेके क्योंकि उन लोग कभी से प्रॉब्लम फेस कर रहे थे उनका जो लैंड था उनका एंका का 1980 की देशक में जब उल्फ आई तभी यह जो भूल बोडो इंसरजेंसी है एक टर्न नॉन वाइलेंट और तब एक ओर्गेनाइजेशन निकलके आया बोडो सेकूरिटी फोर्स जिसको 1994 में लोग इंडी एव्बी के नाम पे पता चला पिछले 27 सालों के दौरान 2020 में हुआ समझोता अब तक का तीसरा बोडो समझोता है पहला बोडो समझोता औल बोडो स्टूरिंट्स यूनियन के साथ 1993 में हुआ था इस समझोते के तहत बोडो लैंड स्वायत परिशत का गठन हुआ था जिसके पास सिमित राजनितिक अधि फरवरी 2003 में दूसरा समझोता बोडो लिबरेशन टाइगर्स के साथ हुआ था जिसके अंतरगत बोडो लैंड शेत्रिय परिशत गठित हुई थी और इसके अंतरगत कोकराजहार, चिरंग, बसका और उदल गुडी शामिल थे बोडो शेत्रिय परिशत का गठन समविधान की छठी अनुसूची के अंतरगत किया गया था, लेकिन 1993 में अल्वरी एक अग्रिमेंट हो चुका था, बट वो जादा इक्टिव नहीं हुई, वो सब सक्सेस्फुल नहीं हो पाई, और हम देखते हैं बोडो फिर इंसर जिंस की के और चले जाते हैं, और फिर हम लोग जो जो मेजर निकल के आता है, बोडो लिबरेशन टाइगर्स, बट 2003 में अग्रिमेंट और इसकी थू काफी शांती वापस आती है, लेकिन फिर भी प्रोब्लम्स रह जाती है, क्योंकि काफी गुटे निकल के हो चुका होता है, और 2005 में, NDF भी अक्टुली एक सिस्फार साइन करती है, लेकिन वो एक्टिव, वो सम्था वो एक्टिव नहीं होता, और हम काफी हिंसा भड़कते हुएं देखते हैं, वहाँ पर स्पेशली माइनुरिटी स्पेस, आन्थल के, काफी उनके उपर होता है। जोलन, 1980 के दशक के बाद हिंसक हो गया, और तीन धड़ो में बट गया। पहले का नेतरित्वर, National Democratic Front of Bodo Land ने किया, जो अपने लिए अलग राजित चाहता था। दूसरा समूह, Bodo Land Tigers Force कहलाया, जिसने अधिक स्वायत्ता की मांग की। और तीसरा धड़ा, All Bodo Students Union कहलाया, जि इसने मध्यम मार्ग की तलाश करते हुए राजनितिक समाधान की मांग की। राजनितिक आंदलोनों के साथ साथ हथियारबन समूहों ने अलग बोडो राज बनाने के लिए प्रयास शुरू कर दिया। अक्टूबर 1986 में रंजन दाइमारी ने उग्रवादी गुट बोडो सिक्योरटी फोर्स का गठन किया। बाद में इस समूह ने अपना नाम National Democratic Front of Bodo Land यानी NDFB कर लिया। देश भूटान भाग गये लेकिन अपना अभियान जारी रखा। 2000 में भूटान की शाही सेना ने भारत्य सेना के साथ मिलकर आतंकवाद निरोधक अभियान चलाया जिसमें इस गुट का लगभग खात्मा कर दिया गया। तब बोडो समूहों ने हिंसा का रास्ता छोड मुख्यधारा की राजनीती में आने पर सहमती जताई थी। NDFB के प्रमुख रंजन दाइमारी ने हिंसक आंदोलन को जिन्दा रखते हुए 2008 में असम के कई हिस्सों में बम हमले किये जिसमें 90 लोगों की मौत हो गई। रंजन दिमारी को हमले के लिए दोशी ठहराया गया। इन्विसफोटों के बाद NDFB दो भागों में बढ़ गई। NDFBP का नेत्रित्व गोविंदा बासु मतारी और NDFBR का नेत्रित्व रंजन ने किया। 2009 में NDFBP ने केंद्र सरकार के साथ बाचीच शुरू की। और 2010 में रंजन दिमारी को बांगला देश ने अरिस्ट कर भारत को सौप दिया। 2013 में रंजन को जमानत मिल गई जिसके बाद रंजन गुट भी NDFBP गुट के साथ केंद्र के साथ बाचीच में शामिल हो गया। NDFB के बटे हुए दो गुटों के साथ केंद्र सरकार के साथ बाचीच को आगे बढ़ाना इतना आसान नहीं था। 2012 में इंग्ती कठार सौंग बिजीत ने NDFB-R से खुद को अलग कर लिया और NDFB-S बनाया। इंग्ती के गुट पर दिसंबर 2014 में 66 आदिवासियों के हत्या के आरोप लगे। ये वो गुट था जो बाचीच के खिलाफ था। 2015 में इंग्ती की जगह पर 200 रैगवारा ने गुट की कमान समहाली। बाद में इंग्ती ने NDFB-S से अलग होकर अपना एक अलग गुट बना लिया। इस तरह पूरा गुट चार भागों में बट गया जो अब समझोते में शामिल हुआ है। ब्यूरो रिपोर्ट राजसभा टीवी तो यह था आज का विशीश अमीद है आपको विशीश का यंग पसंद आया होगा। आप यह हमारा कारिक्टरम यूट्यूब पर भी देख सकते हैं जहांपर हमें आपकी प्रतिक्रियाओं और सुझावों का हमेशाद दजार रहता है। पागी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए जुड़े रहे राजसभा टेलिविशन के साथ। नमस्कर।